आप देख रहे हैं सबसे बड़ा दंगल और नंबर्स हमारे साफ समक्ष हैं और नंबर्स बार बार बदल रहे हैं। ब्रेक से पहले 28 पर BJP थी, अब 30 पर BJP है। JMM प्लस 40 पर है। Congress और JMM का जो गठबंधन है वो 40 पर आगे चल रहा है। JVM और आजसू तीन तीन पर, अन्य के खाते में पांच या अन्य आरजेडी है। आरजेडी ने अब बड़ा शानदार प्रदर्शन किया है। जो महागठबंधन है उसमें माफ करिए, आरजेडी Congress प्लस में ही शामिल है। ये अन्य के में सरयू राय वाली सीट है, जो मुख्यमंत्री जो है वो अपना चुनाव हार रहे हैं। ये इस समय की अब बड़ी अपडेट है, आपको बता देते हैं। लेकिन इस समय हेमंत सोरेन कुछ ही वोटों से सही, लेकिन अपनी सीट पर वो अब आगे हो गए हैं। ये भी ताजा अपडेट है। इक्यासी में से इक्यासी रुझान हमारे पास हैं। भारतीय जनता पार्टी को झटका, एक और राज्य उनके खाते से निकलता हुआ फिलहाल दिखाई दे रहा है। ये अब अशोक वानखड़े, आप मना क्यों कर रहे हैं? खा, खाते से नहीं निकल रहा आपको लग रहा है?
नहीं नहीं, जब तक टोटल इकतालीस BJP कैसे भी कर सकती है, BJP का ये BJP का इतिहास यदि देखा जाए, मैंने चालीस खड़े हो गए, मैंने यहाँ तो एक एक की, यहाँ पे तो दो सीटों पे भी BJP ने सरकार बनाई और गोवा में Congress को ज़्यादा नहीं चाहिए तो फिर भी सरकार बनाई गई।
पर उधर तो 40 खड़े हुए हैं सामने, उनको तीन चाहिए, उनको तेरह चाहिए।
सवाल ये है कि जब आज नहीं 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 बाजी फिर मैं कह रहा हूँ आपको, महाराष्ट्र की आप थोड़ी सी बात अलग रखिएगा।
लेकिन अब वैसी स्थिति भी नहीं है। महाराष्ट्र के अंदर Congress ने बाजी को पलट दिया, यानी पवार ने पलट दिया, शरद पवार ने।
महाराष्ट्र में क्या हुआ यदि इस पे जाएंगे तो बहुत अंदर है, वो अंदरूनी लड़ाई थी। यहाँ पे यदि उनको जीतना है तो अभी भी तीन और तीन छह और पांच ग्यारह, अर्थमेटिक।
अशोक, आपके आप आप हो सकता है आपके गणित में आपको लग रहा हो BJP सरकार बना रही है, लेकिन फिलहाल नंबर में मुझे बड़ा मुश्किल लग रहा है।
हाँ नहीं नहीं, मुश्किल तो देखिए, मुश्किल तो अब Congress भी शाणी हो गई, BJP भी शाणी हो गई।
जी
जो महाराष्ट्र में BJP ने गलती की वो यहाँ पे भी नहीं करेगी, वो ज्यादा कॉशियस हो गए।
जी जी, लेकिन सरयू राय वाली तो गलती कर दी ना। सरयू राय ने लगभग लगभग छह सीटों पर नुकसान पहुंचा रहे हैं सरयू राय।
नहीं नहीं, सरयू राय वाली तो
के के शर्मा मेरे साथ है। के के शर्मा, हमारा एनालिसिस कहता है कि सरयू राय ने बड़ा झटका दिया है आपको कई सीटों में, सिर्फ और सिर्फ जमशेदपुर में नहीं, धनबाद में भी उनका झटका है। तो सरयू राय आ, से सरयू राय से तो झगड़ा था Raghubar Das का, वो आप पे भारी पड़ गया और आज आपको लाले हैं सरकार बनाने के। Raghubar Das अपनी सीट हार रहे हैं।
अमित जी, आप स्वतंत्र हैं इस तरह का विश्लेषण करने के लिए और कर सकते हैं, उसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जहाँ तक हम जिस विषय को अभी सोच रहे हैं उसमें ये चीज़ें अभी नहीं हैं। और हम अभी भी
नहीं, आप तो अभी फिलहाल नहीं सोचेंगे, आप तो सोचेंगे सरकार बन जाए, Congress प्लस का नंबर दो और कम हो जाए, वो तो आप सोचिए।
बस
लेकिन क्या आपको केंद्र में तो स्वीकार कर रहे हैं, लेकिन राज्यों में क्यों रिजेक्ट कर रहे हैं?
नहीं नहीं, राज्यों में
हरियाणा के अंदर भी आपका नंबर चालीस रहा, पचहत्तर पार का आपने आंकड़ा दिया था।
नहीं, राज्य में भी अभी
शिवसेना ने महाराष्ट्र में पाला बदल लिया।
अब अमित जी, राज्य में भी अभी हम झारखंड में सबसे बड़ी पार्टी हैं। ये अब ना देखें, अभी हमारा वोट प्रतिशत भी आप देखेंगे तो हम अपने वोट प्रतिशत मुझे लगता है कि पिछली बार से एक दो परसेंट ज़्यादा ही है या कांस्टेंट उस पर है। तो अभी राज्य ये कहें कि आपने राज्य ने नकार दिया है, अभी ऐसी स्थिति नहीं है।
नहीं नहीं, मैं सवाल पूछ रहा हूं, मैं ये नहीं बोला नकार दिया, लेकिन झारखंड में तो मुख्यमंत्री को ही नकार दिया ऐसा दिखाई दे रहा है, क्योंकि वो सरयू राय से पीछे चल रहे हैं।
हाँ। नहीं नहीं, आप अभी भी उस सीट उस सीट के संदर्भ में मैं आपको कहूँ कि बहुत कम मार्जिनल, अभी बहुत सी सीटें वहाँ ऐसी हैं जिसका मार्जिन बहुत कम है और
नहीं, ये तो मैं BJP के नेताओं को 12 बजे से कहता हूं, वो सुन रहा हूं कि बहुत सी सीटें ऐसी हैं जहां पर अभी पलटेगा और कुछ पलट भी रहा है, लेकिन बड़ा नंबर इस समय ये कह रहा है कि JMM प्लस, मैं इसको Congress प्लस नहीं कहता, JMM प्लस कहता हूं, वो इस समय बहुत मजबूत स्थिति में है, यानी 40 सीटों पर आगे है, आप 30 सीटों पर आगे हैं।
हम्म।
मैं सीधा रुख करता हूं, मेरे साथ रागिनी नायक हैं, Congress पार्टी की राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं। रागिनी जी, आप आ, के पास मैं आता हूं। एक और राज्य BJP के हाथ से निकलता हुआ आ, विपक्ष के पास जाता हुआ।
जी बिल्कुल, और लगातार मैं इसलिए कहती हूं कि भारतीय जनता पार्टी जो कि 2014 के बाद एक एक उठान की तरफ थी, ज्वार था, वो आज गिरावट और भाटे से गुजर रही है। और वो इसलिए गुजर रही है क्योंकि लगातार जनता के दैनंदिन जीवन को प्रभावित करने वाले मुद्दों से गुरेज कर रही है भारतीय जनता पार्टी। आप देखिए झारखंड के चुनाव को ही, Congress कह रही थी कि हम पच्चीस सौ रुपए न्यूनतम समर्थन मूल्य देंगे धान के लिए। हम कह रहे थे कि दो लाख रुपया कर्ज आ, माफ करेंगे दो लाख रुपए तक का किसानों का। हम कह रहे थे कि बेरोजगारी हटाने के लिए छह महीने के भीतर सारे सरकारी पद जो रिक्त हैं वो भरे जाएंगे। और भारतीय जनता पार्टी का नैरेटिव क्या था कि बार बार उन्मादी मसलों की तरफ, बार बार भावनात्मक मसलों की तरफ जनता का ध्यान भटकाया जाए, उन्हें बरगलाया जाए और विकास के नैरेटिव को कहीं ना कहीं कमजोर किया जाए।
जी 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 मैं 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 आप मुझे पता है आप सीए पर आना चाह रही हैं, मैं आपके पास आऊंगा, लेकिन अनुराग ढांडा के पास एक रिजल्ट हब से एक बड़ी अपडेट है, वो मुझे लेनी पड़ेगी।
तो ये।
अनुराग, क्या अपडेट है बताइए।
देखिए बिल्कुल, जब ये दावा किया जा रहा है कुछ पार्टियों से कि अब ये ट्रेंड्स बहुत ज़्यादा बदलेंगे, तो हम बता दें कि बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं होगा, बल्कि हमारे पास पहला नतीजा आ रहा है। अब पहला नतीजा हमारे पास आ गया है। क्या है ये नतीजा, कहां से है सर?
बिरमू सीट जो है वो Congress ने जीती है, तो अभी अभी जस्ट पहला नतीजा हमारे पास आ चुका है।
तो बिरमू सीट Congress को गई है, जो पहला नतीजा आया है वो Congress को जा रही है। वो।